36 दिन के बाद मोगा द्वारा से पकड़ा गया अमृतपाल, पुलिस ने शांति बनाए रखने की की अपील। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। पंजाब पुलिस ने आखिरकार 36 दिन बाद वारिस पंजाब दे चीफ amritpal singh को गिरफ्तार कर लिया है। खालिस्तान समर्थक को पुलिस ने मोगा के गुरुद्वारा से हिरासत में लेने के बाद गिरफ्तार किया। अजनाला कांड के बाद से वह फरार चल रहा था। तीन दिन पहले ही भगोड़े की पत्नी किरणदीप कौर को गुरुवार 21 अप्रैल को अमृतसर एयरपोर्ट पर रोका गया था। बताया जा रहा है कि अमृतपाल ने खुद गिरफ्तारी दी है। सुबह सात बजे गिरफ्तारी दी गई। इससे पहले अमृतपाल ने कपड़े बदले, पाठ किया, संगत को संबोधित कर अपनी गिरफ्तारी देने का कारण बताया। इसके बाद गुरुद्वारा साहिब के बाहर जाकर अपने आप को पुलिस अधिकारियों के हवाले कर दिया। वह शुक्रवार 22 अप्रैल की रात को ही मोगा के गुरुद्वारा पहुंच गया था। अब उसे डिब्रूगढ़ ले जाया जा रहा है, जहां पहले से उसके कई साथी जेल में हैं। अमृतपाल के सभी साथियों को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। उसके साथियों से लगातार पूछताछ की जा रही थी। माना जा रहा है कि जब उसकी पत्नी पर पुलिस ने दबाव बनाना शुरू किया तो उसके बाद ही वह भी हिरासत में आया। अमृतपाल को डिब्रूगढ़ जेल भेजा जा सकता है। जब वह फरार चल रहा था तब उसने सोशल मीडिया के जरिए कई बार वीडियो जारी किए थे। अमृतपाल को गिरफ्तार किए जाने के बाद पंजाब पुलिस ने एक ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि मोगा से अमृतपाल को गिरफ्तार किया गया। इसके साथ ही पुलिस ने लोगों से शांति और सद्भाव बनाए रखने की अपील की है। लोगों से अपील की गई है कि कोई भी फर्जी खबर शेयर न करे। सबसे पहले amritpal singh और उसके साथियों को पकड़ने के लिए पुलिस ने 18 मार्च को जाल बिछाया था। इस दौरान पुलिस ने उसके कई साथियों को तो गिरफ्तार किया, लेकिन अमृतपाल भागने में कामयाब रहा। तब से पुलिस लगातार उसकी तलाश में जुटी थी, लेकिन वह भेष बदल बदल कर लगातार पुलिस से बच रहा था। उसके खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम एनएसए लगाया गया है और गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। Bureau report, Trigger Newz.